जय हैं दिस वीडियों के बात करेंगे देगे कई दिनों के बाद आज इसमें अपर सब्सक्राइब लगा और शेयर प्राइस में उच्छाल देखने को मिला है लेकिन जब इस कंपनी का सेयर प्राइस कल तक 50 रुपे का सब्सक्राइब करता था तो बहुत से लोग डर के था सब्सक्राइब करेंगे साथ में बने रहने के लिए नए लोगों के लिए क्या जगह है हर एक चीज़ पर बात होगी आपको पता है कि इसका में बिजनस का बिजनस है उसका लावाँ पेपर इंडश्ट्रिस से भी और साथ में कीमिकल का कारोबार भी थोड़ा बहुत करती लेकिन इसका जो सत्तर परसेंट साथी के बिजनस आता है उसके बाद पेपर इंडश्ट्रिस और फिर केमिकल के से इसका थोड़ा बहुत कमाई होता है और मार्केट के पर 26,44 क्रोन का तदा शेयर प्राइस देखेंगे 53 रुपया 25 पैसा आज की दिन का शेयर प्राइस और इसके पीछे कारण है कि कंपनी इसको डाला हुआ और देखेंगे तो अभी यह स्टेज 4 के लिश्ट में आ गया है तो जब तक यह से बाहर नहीं निकलेगा इसके शेयर प्राइस में कुछ खास तेजी मतलब अपने जो इससे बाहर निकलने का उमीद कम है अब देखें पर जाने लगता है तो उसको अच्छे बताने लगता है हलाकि सेयर प्राइस कूपर नीचा जाने से कंपनी अच्छा या बुरा नहीं होती समझेए जब 50 रुपए का अच्पास कई दिन उसके इस कंपनी का सेयर प्राइस अठका हुआ था तब कुछ लोग का रहे थे कि इ इसके पीछे इन्होंने तर्क और लॉजिक दिये इसके उपर तो बात होगी लेकिन यह बात कर रहे थे कि तीस रुपए का सकता है यह लोग ऐसा क्यों करने कि 30 रुपए तक प्राइस जा सकता है उसके थोड़ा सा मैं जो रिसर्च किया हूँ आपको बताता हूं समझेंग अब इतना निचे आए इसकी संभवना जाया तो यह उतना निचे आएगा इसकी उमिद बहुत कम है संभावना बहुत कम है अब समझते हैं मोती लाल जी ने कहा है कि इसका प्राइस सूपर जाएगा लगभब 70 रुपए तक जा सकता है कि यह कंपनी का फंडामेंटल ग्रोथ कर रहा है आपने देखा होगा शेयर प्रैस भले 50 रुपए का यह लेकिन क्या उसके सब्सक्राइब में कोई कमी भुआ फंडामेंटर में ग्रोथ हुआ है और दुसरी बात कमपनी का बिजनेस ब्रोथ इसका जो च्रीचांट पर बजनेस से बढ़ सब्सक्राइब ने एक इसका लिए अगर ग्रोथ करें अब और फंडामेंटल ग्रोथ हुआ और बिजनेस भी ग्रोथ हुआ है इसका मार्केट लीडर तो है कंपनी है इसमें किसी को सक नहीं होना चाहिए यह बहले दिखेंगे पेज इंड्रेश्ट्री ट्रेक्टर भारत के नमर वन कंपनी है लेकिन अगर बात करें तो मार्केट लीड अज शेयर पैस ततकाली कांट से नीचे जाता है तो डरना और घबलाना नहीं है और एक इंपोटेंट अपडेट है इस कंपनी से लिटेट जो कल निकल कर सामने आई कल 29 मार्च को इस कंपनी के बोर्ड अप डियक्टर का मीटिंग हुआ इस मीटिंग में कंपनी के क्योंकि आपको पता है आज 30 मार्च हो गया और अगले महां में कंपनी के मीटिंग होगी तो यह कुछ अपडेट निकल कर सामने आ रहे थे जिसके बारे मैंने आपको बताया उम्मीद करता हूं मेरी बाते आपको समझ माई होंगी वीडियो इंफर्मेटिव लगा होगा फ आपर फॉलो कर सकते हैं मिलते हैं नेक्ट वीडियो में तदो धन्यबाद शुक्रिया